पर्दे में ही हमारी धी बेटी अच्छी लगती है।
पढ़ाई ज़्यादा पढ़ लेती है ना तो वो इस्लाम को कम समझती है फिर।
जो शूटिंग बने हैं, फिल्म बनाने वाले, उनका कोई धर्म नहीं है। इखलाक, मोहब्बत, प्यार का पैगाम देने वाला इस्लाम का धर्म है हमारा।
मौलाना रिजवी ने एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने ये बात बोली है कि जितनी भी मुस्लिम महिलाएं हैं उनका बाल कटवाना और उनकी थ्रेडिंग बनवाना अपराध है मुस्लिम धर्म के अंदर। मुस्लिम लोगों के बीच में ही हम लोग खड़े हैं और जान लेते हैं उन्हीं लोगों से राय। क्या कहिएगा, क्या ये बात सही है?
ये बात है बस।
हमारे लोगों में जायज़ नहीं है बाल कटाना।
क्यों?
इस्लाम हमारा मना करता।
अच्छा, तो क्या मतलब तमाम महिलाएं ये सबके ऊपर लागू होता है?
हाँ। नहीं अलग अलग फिरके के हिसाब से हैं
हाँ
अपना अपना धर्म का मानना है, धर्म से ही तो है।
जिसकी जो हाँ हम हमारे लोगों में बिल्कुल हराम है।
हमारा धर्म कहता है ये चीज़ हराम है।
हाँ हाँ
वो जैसे वो उनके नहीं है, उनकी सोच है। बाकी हमारा इस्लाम और धर्म तो कहता नहीं है कि बाल कटवाना, बेपर्दा डोलना, पर्दे में ही हमारी धी बेटी अच्छी लगती है।
हाँ।
और ये हमारा इस्लाम और दीन कहता है।
आप क्या कहना चाहेंगे इस चीज के लिए? मौलाना रिजवी ने ये बात बोली है कि महिलाओं का बाल कटवाना मुस्लिम धर्म में अपराध, क्यों, क्यों, क्यों क्या, क्या प्रावधान है इसके पीछे, क्या मतलब औचित्य है?
सही बात। बेपर बेपर्दगी अच्छी नहीं है।
हाँ
बेपर्दगी वाली बात जो है वो अच्छी नहीं है, इसलिए गलत है ये।
हाँ हाँ हाँ। लेकिन कुछ महिलाएं जो करवाती हैं मुस्लिम उसमें भी, तो उनके लिए फिर क्या वो रहेगा, उनके लिए क्या नियम बदल दिए जाते हैं?
नियम तो मतलब ये कि वो तो अपने मिजाज के ऊपर बात है, वैसे हिसाब से जो है वो गलत है हमारे इस्लाम के हिसाब से धर्म।
हाँ हाँ, इस्लाम के हिसाब से गलत है। और लोगों से जानते हैं।
हाँ जी हराम, इसमें इस्लाम धर्म में हमारे हराम है लेडीज़ को बाल कटवाना।
हराम। हाँ, लेकिन देखिए आजकल लड़कियां पढ़ी लिखी हैं, आगे बढ़ रही हैं, बहुत सारे ऐसे क्षेत्र में जाएंगी जहाँ पे अनिवार्य भी हो जाती हैं ये चीजें, उन महिलाओं के लिए फिर क्या हो रहा है?
तो मैम जो उनकी सोच है ना, ये पढ़े लिखे हो गए मगर वो इस्लाम को इतना फॉलो नहीं करती।
हाँ,
तो करिए वो पढ़े लिखे पढ़े ज़्यादा पढ़ लेती है ना तो वो इस्लाम को कम समझती है फिर, कि वो इस्लाम को उन्होंने जाना नहीं है, इस्लाम को जाना नहीं होती, वो काम कर लेती है।
हाँ।
जो इस्लाम को जानती है वो ये काम नहीं करती।
सवाल ये था कि जो महिलाएं आगे जाती हैं, होस्टेस की फील्ड है, फील्ड है या फिर कोई और ऐसी फील्ड है जिसके अंदर जो है अनिवार्य हो जाता है थ्रेडिंग करवाना, अपने आप को आ, आ, मतलब सुंदर दिखाना, तो वहां पे क्या वो महिलाएं क्या करेंगी?
पढ़नी चाहिए। नहीं, हमारा धर्म इस चीज़ को नहीं देता, बिल्कुल नहीं।
नहीं देखता है। जो, अच्छा, जो अभिनेत्रियां हैं खास तौर पे अगर बात की जाए, वो अभिनेत्रियां तो ये सारी चीजें अपनाती हैं, उनका कोई डर है?
तो उनका कोई धर्म ही नहीं है, उनका कोई धर्म ही नहीं है। ना वो हिंदुओं में गिनती, ना उनकी मुसलमानों में गिनती, उनका कोई धर्म नहीं होता।
हाँ, हाँ, हाँ,
जो फिल्मी सिटी में है, जो शूटिंग बने हैं, फिल्म बनाने वाले, उनका कोई धर्म नहीं है। उसकी कदर कर लो तो उससे आयत अब सुनवा दो ना हमें कुरान की, दो चार आयत कौन नहीं पढ़ के बताती है हमें।
हाँ, हाँ, हाँ,
हमारे एक एंकर ने उनसे सवाल किया था, पाकिस्तान के वो यानी बम्बई के, उनका नाम मैं भूल रहा हूँ, साथ उन्होंने उनसे सवाल किया था, उन पर जवाब नहीं दिया गया।
हाँ, हाँ, हाँ,
एजाज खान ने, एजाज खान ने उनसे जवाब मांगा, उन पर दिया तो नहीं गया। तो
तो आपके हिसाब से जो अभिनेत्रियां हैं जो आ, मतलब अभिनय की दुनिया में चली गई हैं आ, वो मुस्लिम उसमें काउंट इस्लाम धर्म में वो काउंट नहीं होती?
नहीं, बिल्कुल नहीं होती। हमारा इस्लाम धर्म ये कहते नहीं है इन ढोल बाजे, फिल्म सिटी, इन चीज़ों से हमारा धर्म बहुत दूर रहता है। हमारा धर्म जो है ना वो इस टाइप का है कि लोगों को गले मिलाना, आउजी, इखलाक, मोहब्बत, प्यार का पैगाम देने वाला इस्लाम का धर्म है हमारा। कौन मुस्लिम है? मुस्लिम कौन कह रहा है मुस्लिम?
उर्फी जावेद
कहाँ से मुस्लिम है वो?
नहीं ना वो आपके गैर मुस्लिम है उनकी गिनती नहीं है।
ना।
गैर मुस्लिम का कपड़ा हराम है तो वो तो ना हिंदू में ना मुस्लिम में है वो। वो कहीं में नहीं गिनती उसकी।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो मौलाना रिजवी ने जो बात बोली थी उसके ऊपर हमने ये मुस्लिम पक्ष की जो है वो राय आप लोगों को दिखाई है। क्या है आप लोगों का कहना, नीचे कमेंट सेशन में जरूर बताएं। देखते रहिए Saugandh TV. कैमरामैन सचिन के साथ आशा शर्मा, गाजीपुर, दिल्ली।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।